हालो फ्रेंज निलीमा क्रिशन में आपका फिर से स्वागत है तो आज मैं आपको यह स्टार शेप डॉर्मेट के डिजाइन बनाना बताऊंगी इसे में आज आपको 36 फंदे से बनाना बताऊंगी 36 फंदे में बहुत ही बड़े साइज में आपका यह बनकर त्यार हो जाएग प्लीज इस वीडियो को अंतक देखिएगा बहुत ही आसान सा डिजाइन है और आसान स्टेप के साथ ही मैं आज आपको इसे बताऊंगी अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज इसे लाइक करिएगा और कमेंट करके भी बताईएगा तो चलिए शुरू आपको वैसे अगर किसी और तरीका भी आता हो तो आप उसे भी फंदे ले सकते हैं अब यह देखिए फ्रेंट्स इसमें 34 फंदा ले लिए हैं अब दो फंदा बॉर्डर के लिए हम लोग यहां पे ब्लू कलर से ले लेते हैं इसलिए हम इसमें यह तीन गोले लगाए हैं तो देखिए इस तरह से जो चोटा वाला गोला में से दो फंदा यहां पे ले लेते हैं जो बॉर्डर में बॉर्डर है जो का उसके लिए तो यहां पे हम लोग to 34 हो जाएगा फिर एजा अज..? तो यह देखे अब यहां से देखे अब यहां पर जहां पर जैसा कलर है अब यह हम लोगों 17 बिनने हैं तो गिंते भील लेते 1 2 3 4 पाच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, ये देखिए, सत्रा, इस तरह से सत्रा फंदे बिन लिए और इधर में भी हमारा सत्रा फंदा है, इन सत्रा फंदों में से पंदरा फंदों में अब हम लोग को ब्लू कलर लगाना है, तो यहाँ पे देखिए, जो दूसरा गुला है, उसमें से ब्लू कलर यहाँ दू तीन चार पाच छेर साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तीरा चौदा पंदरा ये देखें पंदरा फंदे बिल लिए ये दो फंदर आगे से यहीं पर छोड़ देते हैं ये से धागा को पलट देंगे इस साइड इसका सीधा साइड बनने वाला है तो इधर में जहाँ पर जो जैसा कलर है वैसे बिल लेंगे इस तरह से बहुत ही आसान सा डिजाइन है सीखने के लिए प्लीज इस वीडियो को अन तक देखिएगा और भी नए नए डिजाइन्स में आपको बतलाती रहूंगी प्ली तो आज चैनल यहें मैंन इका अरक तो द लिए ये लाइक कर दीजेगाऑ पिचह सकते हैं मैंशा और नहीं अगर पषणदया नहीं क हर सकते हैं तो जोब देखिए धागा différent से पीछे लेत आना है और यहां की बढ़सद्मना घंते दागा को सामने लेकर आना है यह देखें फ्रेंज के पने लेटे ला वी दियां आगे इसके इस्के उपरींग यहां पिसे दो फंद रह गए ब्लु कलर चिंगे फिर से दागा पीछे ले जाएंगे और यह ब्लु वाल सामने लाकर के अच्छे से खीच देंगे और इसके बा यह जो पहला लाइन है उसको बहुत सावधानी से बनाना है क्योंकि खुलने का डर रहता है इसलिए यह देखे इस तरह से आप देखिए यहां यह इसका दूसरा लाइन है दूसरे लाइन से देखिए यह दो फंद है उसे हम लोग कुछ ने करेंगे बॉर्डर के लिए बना है तो हर लाइन में इसी तरह से इसे बिल लेना है यह देखिए अब यहां से हम लोगों को देखिए 17 फंद था ना तो यहां पर 16 फंदे बिलने हैं तो देखिए एक है दू दूर्ड जो एक फंदा घिया कलर करा गया अब हम लोगों को बदलना है इसे उसे हम लोग ब्लू कलर से बिल लेंगे इस तरह से और फिर से बाकी अब्लू कलर वाले में से बिनते जाएंगे खूड़ने के गार नर्त में दो संदा चोड़ना है यहां तक कि सारे फंदे बिलनेने हैं तो यह इस दमिक्ता कि देंगे जांगे इन दोने को छोड़ ends अपड़ní यहां तक लें गए यह देखिए फ्रेंज बिनते वे आगे इसके उपरी साइड में यह देखिए इस तरह से अब देखिए अब यहाँ पे हम लोगों को सिर्फ 15 फंदे ही बिनने हर बार एक फंदा यहाँ पे यह ब्लू कॉलर से कनवर्ट करना है सेम प्रोसेस के साथ जैसे दूसरे लाइन में किये थे वैसे ही तो इसे बिन लेते हैं हर लाइन में एक एक फंदा हम लोगों ब्लू कॉलर से बदलते हुए बिनना है तो यहाँ से 15 फंदे बिन लिए अब यहाँ पे देखिए यह जो एक फंदा है से ब्लू कॉलर से बदल ले रहे हैं जैसे दूसरे लाइन में किये थे बिलकुल सेम तरीके से फिर से बाकियों को बिनते वे जाएंगे और यहाँ पे दो फंदा फिर से छोड़ेंगे तो यहां तक बिन लेते हैं यह देखे फ्रेंस आगे यहाँ पे यह दो फंदे छोड़ देते हैं और विट वापिस बिनके यहां आ जाएंगे इस बार 14 फंदे बिनेंगे फिर एक फंदा यहां पे ब्लू कलर से कनवर्ट करेंगे ऐसे ही एक एक फंदा कनवर्ट करते हुए हम लोगों को यहां पे 15 फ है वह रह जाएगा बाकी सारे फंदे ब्लू कलर में बदल जाएंगे और इधर से कंटिनियूसली दो फंदा छोड़ते वे तीस फंदा तक हम लोगों को छोड़ना है तो इतना दूर तक कर लेते हैं उसके आगे बताते हैं यह देखिए फ्रेंस बिनते वे यहां तक बिन चोड़ दिए अब सिर्फ यहां पर ब्लू में दो ही फंदा रह गया है तो यहां पर कोई आप लोगों कंफ्यूजन ना हो इसके लिए मैं आपको दिखा दे रही हूं कि आपको कैसे करना है यहां से देखिए अब यह ब्लू वाले है पहले तो इसे बिन लेते हैं का गल ein च experi प्लाव अब यहां पर घ्याम से तीन फंदा विल लेते हैं कि मेंन आप ग्यूजन एक गया इसे अम लोग बदाल देंगे फंदwalk यह देखिय अब इसके बाद दुए कोई फंदा रहने जाएगा तो यह दो फंदा जो है इसे झोड़ देते हैं यह से बिन लेते हैं फिर से देखिए यहां पर एक फंद ब्लू का बिन है इसे पीछे कर देंगे और गिया कलर वाला सामने लाकर के बाकियों को बिनेंगे इस तरह से अब देखिए लास्ट फंदम लोगो कनवर्ट करना है तो इस बार पहले बॉर्डर वाला बिन लेते हैं यहां से दो फंदे बिन लेते हैं अब यह जो एक फंदा है उसे बदलेंगे इस तरह से और यहीं से धावा पलट देंगे तो देखिए यहां पर दो लाइन में हम लोग सिर्फ एक एक फंदा पलटे हैं और यहीं से पलट जा रहे हैं तो ऐसा ही आपको भी करना होगा इसलिए मैं यहां पर दिखा दी लाष्ट में आप लोग अभी इस तरह आएगा तो कोई कंफ्यूजन ना रहा जाए इसलिए फिर इसे पिछे करके इस तरह से बिनेंगे अब देखिए फ्रेंज अब यहां से यहां तक एक बार सबको साथ में लेकर के बिन देंगे तो यह जो चार फंदे उसे पहले बिन लेते हैं इस तरह से बाकी को ब्लू कलर से सबको साथ में लेकर के बिन देते हैं कि यह देखिए फ्रेंज बिनते विया के अंत में इस वाले लाइन में सारा ही फंदा बिन लेंगे जो तो किया कलर के फंदे रा गये थे उसे भी बिन लेते हैं इस साथ से वापिस बिन लेंगे यहां तक यह देखिए फ्रेंज बिनते वे आगये इसके उपरी साइड में यह दो फंदा ब्लू कलर कर रह गया है उसे भी इम लोग यहां बिन लेते हैं इस तरह से इस तरह से इस तरह से यहापकरी कम्प्लीट हो गई है यह ब्लू अधागा यहां तक आगए इसको अब देखिए ब्लू वाला धागा को फिर से नीचे करते जाना जैसे की डिजाइन में है देखिए एक बर ये इस तरह से बढ़ा है और फिर ये कमा है तो इस तरह से पतिक वाला शेप आ गया है तो ऐसे ही करना पड़ेगा तो इसके लिए देखिए क्या करेंगे अब यहां से यह जो बॉडर वाले फंदे भी लेते हैं पहले अब यहां पर दो फंदा यह घिया में है तो इसे तीन कर देंगे एक गो और यह तीन यह देखिए यहां यहीं से धागा पलट देंगे तो यह इसलिए ऐसा करेंगे लास्ट हम लोग जो पाइब बीच वाला बनाया उसका पहले वाला जो फंदा बिन थे तो यहीं एक ही फंदा बिन के मुड गये थे इसलिए यहां पर यह देखें नब इन मुर जा रहे हैं इस Gulf में बिन लेते हैं आपको आपको भी करना होगा तभी जितना पंदल लिये हैं उतना upgrade में डिजाइन सेट होगा कि यह दे के पहल tragen इसी तरह से क्रेंगे उसके बाद से देखिए तक यहां बॉर्डर वाले फंदें बिन लेते हैं दो अब यहां से घिया में चार फंदें बिनने हैं एक दो तीन और इधर से एक फंदा कनवर्ट करेंगे यह देखिए चार लेकिन अब यहां से हम लोग को दो फंदा साथ में ले करके बिनना भी है पहले हम लोग यहां पे कनवर्ट कर रहे थे और इधर से दो फंदे करके छोड़ रहे थे अब हम लोग यहां पर convert करें और यही पर दो फंदा साथ में लेकर के बीनेंगे यह देखिए यह विला धागा है इससे यहां से यहां से लेकर के बीन लेते हैं इस तरह से अब देखिए यही से धागा को पलट देंगे इस साइड से भीन लेते हैं सीधी साइड से अब यहां से थोड़ा इजी हो जाएगा देखिए अब यहां पर हम लोग एक फंदा घिया कलर में कनवर्ट करेंगे और देखिए यहां गैप समझ में आ रहा है गैप के बाद इन दोनों को साथ में लेकर के बिन देंगे इस तरह से एक दो तीन चार एक इधर से यह पाच इसके बाद का यह दो फंदा बिनना है पहले से बिन लेते हैं और इसके बाद का दो फंदा यहीं से दागा को पलड़ देते हैं इस साइड से वापिस बिन लेते हैं कि अब देखें अब देखें यहां पर यहां पर यहां तक बिन देंगे और इसके बाद का दो फंदा साथ में लेकर के बिन देंगे इस इसे तरह से हर लाइन में एक फंदाब करते जाना है और इसे बिनते जाना है यह देखें रहा से हैं यहां से हैं अभी पांच घी शेय कर देते हैं two three चार फांच और यह इधर से बीन देते हैं अब देखिए इन दोनों को बीन लेते हैं इस तरह से यह अधर से दो पंदर शाथ में लेकर के बीन देते हैं इस तरह से और यहीं से धागा को पलर देते हैं इस साइड से वाफिस बिनके यहां आ जाते हैं यह देखे फ्रेंस आगे इसके उपरे साइड में इसी तरह से हम लोगों को हर लाइन में एक फंदा यहां पर करते जाना है हम लोग घीया में 17 फंदा रखे थे तो घीया में 17 फंदे मनवी상 को कर देने हें और इधर से बिनके चाहर के बिजसा यहन से इफाए गलर करना हैं सेम प्रोसेस के साथ इसके आगे आपको बताते हैं तो देखिए फ्रेंस बीनते वे यहां तक बिल लिए इधर में एक एक फंदा बदलते हुए 15 तक हम बदल लिए यह अंत में देखिए दो फंदा सिर्फ यह रह गया यह इसलिए रह गया क्योंकि यह घिया कलर में छुटा ह अता तो दो देखिए यहां पर यह हमारे 17 उन्दे हो गए और यह वरूँ आले 15 फंदे हो गए तो दिखा देते हैं आपको देखिए धियंकर कि धिया में से देखिएगा दो दो चार दो चे दो आट दो द's दो बारा दो दो 14 दो 16 एक यह 17 इधर में देखिए 15 फंदे हो गए होंगे एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंद्रा अब देखिए यह इस कली का लास्ट लाइन है जैसे हम लोग पहले लाइन में घिया कलर लगा थे वैसे हम लोग घिया कलर से ह सबको बिन देंगे यहां तक सिर्फ जो बॉडर वाला दो फंदा है उसे लोग ब्लू कलर में ही बिनेंगे तो देखिए इस तरह से कि यहां से अब हम लोग सबको बिन देंगे इसी के साथ यह इसकी एक कली कम्प्लीट हो जाएगी तो इसे अंतक ऐसे ही उल्टा-उल्टा बिन लेते हैं कि यह देखिए प्रंस बिनते वे अंत में आ गए अंत में यह दो फंदार आ गया था उसे भी साथ में ले करके यहां घिया कलर से ही बिन देंगे इस तरह से प्रंस से वापीस भीनते वे यहां तक करें लेने हैं अब इसके दूसरी कली को सुरू करते हैं देखिए फिर से जो बॉर्डर वाले फंदे उसे बीन लेते हैं यह देखिए अब यहां से फिर से घिया कलर से सत्रा फंदे बीनेंगे यह देखिए फिर सत्रा फंदे बीन लिए अब यहां से हम लुग इसमें ब्लु कलर लगाएंगे तो हमारा ब्लु कलर गदागा यहीं पर मिल जाएगा यहां से हम लुकलर लगा लेते हैं पंद्रा फंदों में प्रस्काइब का यह देखे फ्रेंस बिन लिए इसे धागा को पलाड देंगे सीधी साइट्स वाप इस भिन लेंगे यहां तक ऐसे ही जैसे इसे कंप्लेट किये ऐसे करें हई लाइन में कि फंदा करते जाएंगे इस तरह से 30 तक छोड़ देंगे अंत में जैसे यहां पे घटाया थे वैसे ही दूसरी कली में भी घटा लेंगे इसी तरह से देखिए यह कर लेंगे तो बनाने के बाद बिल्कुल ऐसे ही वह त्यार हो जाएगा अंत में फंदेबंद करके सुईधा के सिलाई कर लेंगे